राष्ट्रीय सुरक्षा सलाहकार अजीत डोभाल ने गुरुग्राम में CRPF के 80वें स्थापना दिवस पर परेड का निरीक्षण किया। इस दौरान उन्होंने 14 फरवरी को जम्मू कश्मीर के पुलवामा में हुए आतंकी हमले में 40 जवानों की शहादत को नमन भी किया। उन्होंने CRPF के जवानों को भी संबोधित किया। अजीत डोभाल ने कहा कि जवानों का यह बलिदान देश कभी नहीं भूल सकता। जब भी हमारी बैठक होती है और चर्चा होती है कि किस बल को भेजना है, कितनी बटालियन भेजनी चाहिए, हम कहते हैं CRPF भेजे, यह एक विश्वसनीय बल है। हम पूरी तरह से CRPF जवानों पर भरोसा कर सकते हैं। इस तरह की विश्वसनीयता हासिल करने में सालों लग जाते हैं। आपको बता दें कि राष्ट्रीय सुरक्षा सलाहकार गुरुग्राम के कादरपुर में केंद्रीय रिजर्व पुलिस बल यानी CRPF के अधिकारियों की प्रशिक्षण अकादमी तथा ग्रुप सेंटर में आयोजित होने वाले कार्यक्रम में मुख्य अतिथि थे। CRPF का गठन ब्रिटिश शासनकाल में उन्नीस सौ उनतालीस में हुआ था। यह दूसरी बार है जब डोभाल 2014 में मोदी सरकार द्वारा शीर्ष सुरक्षा सलाहकार नियुक्त किए जाने के बाद से किसी भी CRPF द्वारा आयोजित कार्यक्रम में मुख्य अतिथि के रूप में भाग ले रहे हैं। अगर आप हमारी ये वीडियो फेसबुक पर देख रहे हैं तो हमारे Facebook page punjabkesari.com को लाइक करें और अगर आप हमारी ये वीडियो यूट्यूब पर देख रहे हैं तो हमारे यूट्यूब चैनल punjabkesari.com को सब्सक्राइब करना ना भूलें। मैं निखिल कुमार, Punjab Kesari, दिल्ली।